अदाव, नमस्कार, मैं हूँ आपकी अपनी तबस्वम और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा तबस्वम टॉकीज एक आदमी अपनी छोटी सी बेटी को लेकर डॉक्टर के पास गया और कहा डॉक्टर साब ये मेरी बेटी है दस साल की हो गई है लेकिन देखिए लगती है तीन साल की ना तो इसका वजन बढ़ता है और ना ही हाइट बढ़ती है कुछ ऐसा कीजिए ना कि ये बढ़ने लगे थोड़ी देर तक तो डॉक्टर साब ने सोचा और फिर कहा ऐसा करिए आप अपनी बेटी का नाम मेहंगाई रख दीजिए फिर देखिए दिन बदिन कितनी बढ़ती है वाकई दोस्तों मेहंगाई इतनी बढ़ गई है कि आज कल हर इंसान परिशान है मैंने आज से लगबग 50 साल पहले एक कविता लिखी थी मेहंगाई पर तो आप भी सुनीए पुरानी नजम याद आ रही है अपनी लिखी हुई लेकिन लगता है कि वो सब्जेक्ट अभी तक पुराना नहीं हुआ सब्जेक्ट है महंगाई पेठ भूका तन है नंगा सर पर छट का नाम नहीं धर्ती माता का बच्चों पर अब वो फैजे आम नहीं तकलीफें तो सस्ती हैं और खुशियों का है काल पड़ा इनसा के होथों पे तबस्स्म सुभा जो है तो शाम नहीं जिनकों सौपी हमने हुकूमत उनके भी बसकी बात नहीं पेट को रोटी तनको कपड़ा देना उनका काम नहीं क्या उल्टी गंगा बहती है क्या बेसुर बच्टा बाजा है जो सब कुछ है वो कुछ भी नहीं जो कुछ भी नहीं वो राजा है आटा महंगा दाले महंगी गी और दूद का नाम नहीं शक्कर गुड का जिकर ही क्या है नमक का भी आराम नहीं लेने गर तरकारी जाओ एक के एक से दाम बढ़े और जो टटोली जेब अपनी तो देखा बिलकुल दाम नहीं जोपड़ी कुटिया महल से महंगी फुट पाथों पर भीर बहुत एक को एक है काटे खाता मेल मिलाप का नाम नहीं सब कहते हैं जीना मुश्किल मरना भी कुछ सहल नहीं नकद नराइन पास नहो तो मौद भी असा काम नहीं आखरी शेर है सब चीजें तो महंगी हैं पर इनसा ही एक सस्ता है टका भी क्यमत इसकी नहीं है बिंदा मौ ये बिकता है सब चीजें तो महंगी हैं पर इनसा ही एक सस्ता है टका भी क्यमत इसकी नहीं है बिंदा मौ ये बिकता है बहुत तकलीफ होती है ऐसी बाते करते हुए देखते हुए और ऐसे दौर में रहते हुए लेकिन क्या करेंगे बताना भी ज़रूरी है आप देखते रहे तब सुन टॉकीज और करते रहे सब्सक्राइब